नमस्कार, इतनी बड़ी ताताज में हिंदुस्तान के सभी कौने से आप सब का इस महत्वपूर्ण वेबिनार में समील निर्थ होना, अपने आप में इसका महत्वपूर्ण दर्थाता है, मैं रदय से आप सब का स्वागत करता हूँ, आप इस बात से परिचित है कि बजेट के इंप्लिमेंटेशन को लेकर हमने एक बार इस बार एक नया विचार मन में आया और एक नया प्रयोक हम कर रहे हैं, और यह अगर सफल हुआ प्रयोक, तो शायद भविश में भी बहुत लाब होगा, अब तक कई ऐसे वेबिनार हुए हैं, मुझे देश के गणमान्या, ऐसे हजारों लोगों से बजेट के सबन्द में बात्चित करने का उसर मिला है, पूरे दिन भर वेबिनार चले हैं, और बहुत ही अच्छा रोडमेक, इंप्लिमेंटेशन के लिए बहुत ही अच्छे सुजाव, आप सब की तरब साया है, ऐसा लग रहा है कि सरकार से ज़्यादा आप लोग दो कदम और आगे और दो तेजी से जाने के बूर में हैं, यह अपने आप में बहुत ही सुखद खबर है मेरे लिए, सुखद अनुभव है, और मुझे विश्वास है कि आज की इस चर्चा में भी हम लोगों की कोशिच यह हैं कि देश का बजेट और देश के लिए पॉलिसी मेकिंग सिरब सरकारी प्रक्रिया बनकर ना रहे, देश के विकास से जुड़े हर स्टेक होल्डर्स का इसमें इफेक्टिव एंगेजमेंट हो, इसी क्रम में आज मैनुफेक्टरिंग सेक्टर, मेकिंग इंडिया को उर्जा देने वाले आप सभी महत्वप्रोन साथ्जियों से यह चर्चा हो रही है, बीते हप्तों में, ज़सा मैंने आपको बताया, अलग-अलग सेक्टर के लोगों से बहुत ही फलदा ही समवाद हुआ है, बहुत ही महत्वप्रोन और इनोवेटिव सुझावाई है, आज के इस वेबिनार का फोकस विशेश रुप से प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव से जुड़ा हुआ है, साथियों बिते छे, साथ सानों में अलग-अलग स्तर पर मेकिन इंडिया को प्रोड़साइप करने के लिए अनेक सफल प्रयास किये गए हैं, इनमें आप सभी का योगदान प्रसंस नहीं रहा है, अब इन प्रयासों को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए और बड़े कदम उठाने अपने स्पीड और स्केल को बहुत अधित बढ़ाना है, और कोरोना के पिछले एक वर्ष के अनुभव के बाद मैं कन्विंस हूँ कि भारत के लिए सिर्वे मोका नहीं है, भारत के लिए दुनिया के लिए जिम्मेवारी है, दुनिया के प्रती भारत की जिम्मेवारी है, और इसलिए इसलिए हमें बहुत तेजी से इस दिशा में बढ़ना ही होगा। आप सभी ये भली भाती जानते हैं कि manufacturing अर्थ वबस्ता के हर segment को कैसे transform करती हैं, कैसे इसका प्रभाव क्यादा होता है, कैसे एक ecosystem create होती है, हमारे सामने दुनिया भर से उदारण हैं, जहां देशों ने अपनी manufacturing capacities को बढ़ा कर देश के विकास को गती दी हैं। बढ़ती हुई manufacturing capabilities देश में employment generation को भी उतरा ही बढ़ाती है। भारत भी अब इसी approach के साथ बहुत तेजी से काम करना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है। इस sector में हमारी सरकार manufacturing को बढ़ावा देने के लिए एक के बाद एक लगातार reforms कर रही है। हमारी नीती और रणनीती हर तरह से स्पष्ट है। हमारी सोच है minimum government, maximum governance, हमारी अपेच्षा है zero effect, zero defect. भारत की कंपनियां और भारत में की जा रही manufacturing को globally competitive बनाने के लिए हमें दिन रात एक करना होगा। हमारी production costs, products की quality और efficiency ग्लोबल मार्केट में अपनी पहचान बनाएं। इसके लिए हमें जूट कर काम करना होगा। और हमारी product user friendly भी होनी चाहिए। technology में most modern होनी चाहिए, affordable होनी चाहिए। लंबे समय तक sustain करने वाली होनी चाहिए। core competency से जुड़े sectors में cutting edge technology और investment को हमें जादा से जादा आकर्शित करना होगा। और निश्चित तोर पर इसमें industry के आप सभी साथ्यों की सक्रिय भागीदारी भी उतनी ही आवश्चत है। सरकार इक सी focus के साथ आप सबको साथ ले करके आगे बढ़ने का प्रयास कर रही है। चाहे ease of doing business पर बल देना हो, compliance burden को कम करना हो, logistic cost को कम करने के लिए multimodal infrastructure बनाने की बात हो। या फिर जीला स्तर पर export हफ इसका निर्मान हर स्तर पर काम किया जा रहा है। हमारी सरकार मानती है कि हर चीज में सरकार का दखल समाधान के बजाएं समस्याएं ज्यादा पैदा करता है। और इसलिए self regulation, self attesting, self certification यने एक प्रकार से देश के नागरी कौप पर ही भरोसा करते आगे बढ़ना इस पर हमारा जोड है। हमारा प्रयास इस वर्ष एंद्रों और राजचस्तर के 6000 से ज्यादा compliance को कम करने का हमारा इरादा है। इस समझ में आपकी राय, आपके सुयाव बहुत महत्वपून है, हो सकता है वेबिनार में उतना टाइम ना मिले। हम मुझे लिखित प्रेच सकते हैं। हम इसको गंबीरता से लेने वाले हैं। क्योंकि ये compliance का बढ़न कम होना ही चाहिए। टेक्नोलोजी आ गई हैं, हर चीज को बार बार ये फर्म परो, वो फर्म परो, डिखना परो, ये ये चीजों से मुझे मुक्ति देनी हैं। इसी प्रकार, लोकल लेवल पर एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए, एक्सपोर्टर्स और प्रोडूशर्स को ग्लोबल प्लेट्वर्म उच्पलब्द कराने के लिए, आज सरकार अनेक शेत्रों में काम कर रही है। इससे MSMS हो, किसान हो, छोटे-छोटे हस्तसिल्पी हो, सभी को एक्सपोर्ट के लिए बहुत मदद मिलेगी। साथियों, प्रोडक्शन, लिंक, इंसेंटिव योजना के पीछे भी, मैनुफैक्टरिंग और एक्सपोर्ट का विस्तार करने की ही हमारी भावना है। दुनिया भर की मैनुफैक्टरिंग कमपनियां भारत को अपना बेज बनाएं और हमारी घरेलू इंडिस्ट्री, हमारे MSMS की संख्या और सामर्त का विस्तार हो, इस सोच के साथ हम इस वेमिनार में कॉंक्रीट योजनाओं को अगर रूप दे सकते हैं, तो जिस फिलोसोफि को लेकर के बेजट आया है, वो परणापकारी सिद्ध होगा, इस योजना का मकसद, अलग-अलग सक्टस में भारतिय उद्योगों की कोर कॉंपेटंसी और एक्सपोर्ट में ग्लोबल प्रेजन्स का दायरा हमें बढ़ाना ही होगा, सिमित जगा पे, सिमित देशों में, सि हिंदुस्तान के दो-चार कौने में से ही एक्सपोर्ट, ये स्थित्ती हर प्रकार से बदलनी है, हिंदुस्तान का हर जिला एक्सपोर्ट में क्यों न हो, दुनिया का हर देश बारत से इंपोर्ट क्यों न करता हो, दुनिया के हर देश में, हर इलाके में क्यों न हो, हर प् एक open-ended input-based subsidies का प्रावधान होता था, अब इसको एक competitive process के माध्यम से targeted performance-based बनाया गया है, पहली बार 13 sectors को इस प्रकार की योजना के दाएरे में लाना हमारा commitment दिखाता है, साथियों ये PLI जिस sector के लिए हैं, उसको तो ये लाब हो ही रहा है, इससे उस sector से जुड़े पूरे ecosystem का बहुत फाइदा होगा, आटो और फार्मा में PLI से आटो पार्ट, medical equipment और दवाओं के raw material से जुड़ी विदेशी निर्भरता बहुत कम हो जाएगी, advanced cell batteries, solar PV modules और speciality steel, इसको मिलने वाली मदद से देश में energy sector आधुनिक होगा, हमारा अपना raw material, हमारा अपना labor, हमारी अपनी skill, हमारा अपना talent, हम कितना बड़ा jump लगा सकते हैं, इसी तरह textile और food processing sector को मिलने वाली PLI से हमारे पूरे agriculture sector को लाप होगा, हमारे किसानों, पशुपालतों, मच्छवारों याने पूरी ग्रामिन अर्थे बहस्ता पर इसका सकारात्मक असर पढ़ेगा, आए बढ़ाने में मदद मिलेगी, अभी आपने कल ही देखा है, कि भारत के प्रस्ताव के बाद, संयुक्त राश्ट ने, United Nations ने, वर्ष 2023, 2023 को, याने दो साल के बाद, 2023 को, International Year of Millets गोशित किया है, भारत के इस प्रस्ताव के समर्थन में, सक्तर से ज़्यादा देश आये थे, अब फिर, V.N. General Assembly में, ये प्रस्ताव सर्व सम्वत्य से स्विकार किया गया, ये देश का गवरो बढ़ाने वाली बात है, ये हमारे किसानों के लिए भी बड़ा अवसर है, और उसमें भी खास करके, छोटे किसान, जहां सिंचाई के सुविधाय भी कम है, और जहां पर मोटा अनाज पैदा होता है, इस मोटे अनाज के वा महत्मय दुनिया तक पहुँचाने का काम, UN के माध्यम से हमने जो प्रस्तावित किया, वो 2023 के लिए स्विकृत हुआ है, भारत के छोटे किसानों को, जहां सिंचाई उप्पलब्द नहीं है, ऐसे दुर्गम इलागे की खेती को, हमारे गरीब किसान को, यह मोटे अनाज की ताकत कितनी है, nutrition value कितनी है, उस पे variety कितनी हो सकती है, दुनिया में यह affordable कैसे हो सकती है, कि कितना बड़ा आउसर हमारे सामने है, जैसे हमने योग को, दुनिया में प्रचारीत, प्रसारीत और प्रतिशिक किया, वैसे ही, हम सब मिल करके, खास करके, एग्रो पोसेसिंग वाने लोग मिल करके, मिलेट्स, यानि मोटे अनाज के लिए भी, सारी दुनिया में पहुँच सकते हैं, वर्ष दोहजार तेईस में, अभी हमारे पास समय हैं, हम पूरी तैयारी के साथ, विश्व भर्में अभ्यान शुरू कर सकते हैं, जिस तरह से, कोरोना से बचाने के लिए, मेड इन इंडिया वच्षिन है, वैसे ही, लोगों को बिमार होने से बचाने के लिए, भारत में पादा हुए मिलेट्स भी, मोटा अनाज भी, उसकी नुट्रेशन वैल्यू भी, उतने ही उप्योगी होगी, मिलेट्स या मोटे अनाज की पौश्टिक शम्ता पर, अब हम सभी उसे परिची था है, एक समय में रसोई में मिलेट्स बहुत प्रमुक्ता से होते थे, अब ये ट्रेन वापस लोट रहा है, भारत की पहल के बाद लियन द्वारा, 2023 को, इंटरनेशनल येर अफ मिलेट्स की गोशना, देश और विदेश में मिलेट्स की डिमांद पेजी से बढ़ाएगी, इस से हमारे किसानों और विशेशकर देश के छोटे किसानों को भवत फाइदा होगा, इसलिए मेरा एग्रिकल्चर और फूर प्रसेजिंग सेक्टर से आग रहे हैं, कि इस अवसर का पुरा लाब उठाए, मैं तो आज भी आपके वेमिनार से कोई सुझाव निकलते हैं, तो एक छोटा टास्क पोस्ट बनाया जाएं, जो जिसमें पब्लिक प्रवेट पार्टर्शिप का मोडल हो, और हम इस मिलेट मिशन को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं दुनिया में, इस पर हम सोच सकते हैं, ऐसी कौन सी वेराइटीज बन सकती हैं, जो दुनिया के अलग अलग देशों के टेश के अनुकुल भी हो, और हेल्थ के लिए बहुत ताकतवर हो, साथ यों, इस वर्ष के बजेट में, P.L.I. स्किम से जूड़ी इन योजनाओं के लिए करीब दो लाग करोड रुपिय का प्राधान किया गया है, प्रोडक्शन का आउसतन पाँच प्रतिशत इंसेंटिव के रुप में दिया गया है, यानि सिर्फ P.L.I. स्किम के द्वारा ही आने वाले पाँच सालों में लगबग 520 बिलियन डालर का 520 बिलियन डालर का प्रोडक्शन भारत में होने का अनुमान है, अनुमान ये भी है कि जिन सेक्टर्स के लिए P.L.I. योजना बनाई गई है, उन सेक्टर में अभी जितनी वर्कफोर्स काम कर रही है, वो करीब करीब दो गुनी हो जाएगी, रोजगार निर्मान में बहुत बड़ा असर P.L.I. योजना का होने वाला है, इंडुस्ट्री को तो प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट में तो लाब होगा ही, देश में आए बढ़ाने से जो डिमांड बढ़ेगी, उसका लाब होगा, यानि दो गुनाब फाइदा, साथियों, P.L.I. से जुड़ी जो गोशनाएं की गई है, उन पर तेजी से अमल हो रहा है, IT हाडवेर और टेलिकॉम एक्विक्मेंट मेनुफेक्टिरिंग से जुड़ी, दो P.L.I. योजनाओं को केबिनेट से शुकृती भी मिल चुकी है, मुझे विश्वास है कि इन सेक्टर से जुड़े साथियों ने इनकी एसेस्मेंट अब तक कर ली है, IT हाडवेर के मामले में आने वाले चार वर्षों में करीब सवा तीन ट्रिलियन रुपे के प्रोड़क्शन का अनुमार है, इस युजना से IT हाडवेर में पांच सालों के दोरान डोमेस्टिक वेल्यू एडिशन अभी के पांच दस प्रतिशत से बढ़कर बीस प्रतीस प्रतिशत तक हो जाना है, इसी तरह टेलीकॉम एक्विप्मेंट मेनिफेक्टिम में भी आने वाले पांच साल में करीब धाई लाग करोड रुपिय की बृद्धी होगी, इसमें भी लगबग दो लाग करोड रुपिय का एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट करने की स्थीति हमें, हम लोग इसका फाइदा उचा सकते हैं, फार्मा सेक्टर में भी आने वाले पांच-छे सालों में एक प्रकार से लाखो करोड रुपिय से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट पीलाई के तरह तरहत होनी की संभावना हम नकार नहीं सकते हैं, बड़ा लक्ष लेकर के चल सकते हैं, इससे फार्मा सेल में लगभग तीन लाख करोड रुपिय और एक्सपोर्ट में करीब दो लाख करोड रुपे की वृद्धी का अनुमान है, साथियों भारत में आज जो बिमान वैक्सिन की लाखो डोड लेकर दुनिया भर में जा रहे हैं, वो खाली नहीं आ रहे हैं, वो अपने साथ भारत के प्रधी बढ़ा हुआ भरोसा, भारत के प्रधी आत्मियता और उन देशों का लोगों का सने और बुजूर्ग जो बिमार हैं उनके आशिरवाद, एक भावात्मक लगाव लेकर के यह हमारे जहाँ भर भर के आ रहे हैं, और यह संकट काल में जो भरोसा बनता है, वो केवल प्रभावी पैदा नहीं करता है, यह भरोसा चिरंजीव होता है, अमर होता है, प्रेरक होता है, भारत आज जिस तरह मानवता की सेवा कर रहा है, और नमरका के साथ कर रहा है, हम को यहंकार के साथ देख कर रहे हैं, हम कर प्तव्य भाव से कर रहे हैं। सेवा पर्मो धर्म यह हमारे समस्कार है। इससे पूरी दुनिया में भारत अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड बन गया है। भारत की साख, भारत की पहचान निरंतर नहीं उचाई पर पहुँच रही है। और ये भरोसा केवल वैक्सिन तक ही नहीं है। सिरफ फार्मा सेक्टर की चीजों तक नहीं है। जब एक देश का ब्रांड बन जाता है, तो उसकी हर चीज के प्रती, विश्व के हर व्यक्ति का सम्मान बढ़ जाता है, लगाओ बढ़ जाता है और वो उसकी पहली पसंद बन जाता है। हमारी दवाईयां, हमारे मेडिकल प्रोफेशन्स, भारत में बने मेडिकल एक्विपेंट्स, इन सब के प्रती भी आज भरोसा बढ़ा है। इस भरेश्व को सनमान देने के लिए, इस समय का लाप उठाने के लिए, हमारी दुर्गहमी रनदिती क्या हो, इस पर फार्मा सेक्टर को इसी समय काम करना होगा। और साथियों, भारत पर बना ये भरोसा, हर सेक्टर ने इसके सहारे आगे बढ़ने की ओजना का मोका छोड़ना नहीं चाहिए, मैं आपको बताता हूँ, और इसलिए इस सकारात्मक परिसित्यों में, हर सेक्टर को अपनी रनदिती पर मन्थन शुरू कर देना चाहिए। पाने का है, देश के लिए हासिल करना है, आपकी अपनी कंप्री के लिए अवसर है, और साथियों, ये बाते जो मैं कह रहा हूँ, ये करना जरा भी मुश्किल नहीं है, पिएलाई स्कीम की सक्षे स्टोरी इनको बिलकुल सपोर्ट करते हैं, हाँ ये सत्य है, संबव है, ऐसी एक सक्षे स्टोरी, इलेक्ट्रोनिक्स बेनिफेर्ट्रिंग सेक्टर की भी, पिछले साल हमने मुबाईल फॉन और इलेक्ट्रोनिक कंपोनेंट्स के निर्मान के लिए पिएलाई स्कीम लॉंच की थी, पैंडेमिक के दोरान भी इस सेक्टर में बीते साल 35,000 करोड रुपय का प्रोडुक्शन हुआ, यही नहीं, कोरोना के इस कालखन में भी, इस सेक्टर में करीब करीब तेरा सो क्रेड रुपयो का नया इन्वेस्ट्मेंट आया है, इस से हजारों नई जॉब्स इस सेक्टर में तयार हुई है, साथ कि पिएलाई स्कीम का एक व्यापक असर देश के MSME इको सिस्टिम को हने वाला है, यह मैं इसलिए कह रहा हूं, क्योंकि हर सेक्टर में जो एं इंकर उनिट बनेंगे, उनको पूरी वैल्यू चेंड में नए सप्लायर बेस के ज़रुवत होगी, यह जो एंसलिए यूनिट्स हैं, यह जानदातर MSME सेक्टर में ही बनेगी, MSME को ऐसे ही अफसरों के लिए तैयार करने का काम पहले ही शुरू किया जा चुका है, MSME की डेफिनेशन में बडलाव से लेकर इन्वेस्टमेंट की लीमिट बढ़ाने तक के फैसलों में बहुत लाब इस सेक्टर को मिल रहा है, आज के दिन हम यहाँ जब बैटे हैं, तो हमें आपके प्रो एक्टिव पार्टिसिपरेशन की भी अपेक्षा है, पी एलाई से जुड़ने में अगर कहीं आपको दिक्कत आ रही हैं, अगर कुछ इसमें सुधार हो सकते हैं, जो जरूर अपनी बाते आपको लगती हैं, आप जरूर रखें, मेरे तक भी पहुँचाएं। सात्यों मुश्किल समय में हमने दिखाया है कि सामुहिक प्रयासों से हम बड़े बड़े लक्षा हासिल कर सकते हैं। कोलोब्रेशन की यही अप्रोच आत्म निर्भर भारत का निर्मान करेंगी। अब इंदस्ट्री के आप सभी साथों को आगे बढ़कर नए अवसरों पर काम करना है। इंदस्ट्री को अब देश और दुनिया के बेस्ट क्वालिटी गुड बनाने पर फोकत बढ़ाना है। इंदस्ट्री को फास्ट मुविंग, फास्ट चेंजिंग वर्ड की जरूरतों के हिसाब से इनोवेट करना होगा। आर एंडी में अपनी भागेदारी बढ़ारी होगी। मैन पावर की स्कील अपग्रेडेशन और नई टेक्नलोजी के उप्योग में भारत की इंदस्ट्री को और बढ़कर काम करना होगा। तभी हम ग्लोबली कॉम्पिटन हो पाएंगे। मुझे विश्वास है कि आज के इस मंतन से मेक इन इंडिया, मेक फॉर्ड वर्ल इस सफर को आप सभी के विचारों, आप सभी के सुझावों, इस से नया बल मिलेगा, नई ताकत मिलेगी, नई जीत मिलेगी, नई उर्जा मिलेगी। मैं फिर आगर करूँगा कि आपको जो भी समस्याएं आ रही हैं, रिफॉर्म को लेकर जो भी आपके सुझाव हैं, वो मुझे जुरू पहुंचाईए, खुले मन से पहुंचाईए, सरकार आपके हर सुझाव, हर समस्या के समाधान के लिए तयार हैं। मैं एक बात और कहूंगा, सरकार की इंसेंटिवस की में वबस्ता हैं, जो भी हो, आपको कभी सिधा जादा लगता है कि दुनिया में जो माल है उससे हमारा सस्ता हो तो बिकेगा। यह अपने जगा पर सही होगा। लेकिने मान के चलिए, इन सबसे बड़ी ताकत होती हैं क्वालिटी की। हमारी प्रोड़क कितनी कॉम्पुटिशन में क्वालिटी में खड़ी रहती है। फिर दुनिया दू रुपिया जादा देने के लिए तयार हो जाती है। आज भारत एक ब्रांड बन चुका है। अब आपको सिरफ अपनी प्रोड़क की पहचान बना दीते हैं। आपको ज़्यादा मेहनत नहीं पड़ेगी। अगर मेहनत करनी हैं तो प्रोड़क्शन क्वालिटी पर करनी है। PLI का ज्यादा फाइदा, PLI में और अधिक बेनिफिट मिले उसमें नहीं है। PLI का ज्यादा फाइदा प्रोड़क्शन की क्वालिटी पर बल देने में है। इस पर भी आज की चर्चा में ध्यान देंगे। बहुत लाभ होगा। मैं आप इतनी बड़ी तादा में इस बार जुड़ रहे हैं। आप दिन भर बैठने वाले हैं। मैं ज्यादा समय आपका लेता नहीं हूँ। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सुबकामना है। और इस समारों में आने के लिए मैं रिदेश आपका आभार वेक्ट करता हूँ। धन्यवाद। लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीन इंडिया को सब्सक्राइब करें। और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले। और खबूले। अपक्षब धन्यवाद करें।